स्वागत है आपका Exam Manthan में। दोस्तों, हम लोग आज बात करने वाले हैं Income Tax Department में Sports Quota के तहत कुछ वैकेंसीज आई हैं। अगर आप Sports Quota में आपके पास कोई भी क्वालिफिकेशन है, योग्यता है, आपने अपने स्टेट को या फिर अपने राज्य को, देश को रिप्रेजेंट किया इंटरनेशनल लेवल पे, तो आपके लिए काफ़ी सुनहरा अवसर है आप SarkariNaukri पाने का। ये नौकरी दोस्तों आई है Income Tax Department में, जो काफ़ी मज़ेदार जॉब होती है, इंटरेस्टिंग भी है, पैसा भी यहाँ पे आपको अच्छा मिलता है, सैलरी भी काफ़ी बढ़िया है। दोस्तों स्वागत है आपका Exam Manthan में। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों ये जो नौकरी आई है ये तीन वैकेंसीज आई है, तीन डिफरेंट कैटेगरीज में आई है। एक हमारी आई है इंस्पेक्टर आई है, जिसमें कि करीब आठ पोस्ट हैं। दूसरी हमारी वैकेंसीज आई है टैक्स असिस्टेंट के रूप में आई है, जिसमें करीब 83 वैकेंसीज आई हैं। और आई है तीसरी वैकेंसी मल्टी टास्किंग टास्किंग स्टाफ, इसमें करीब 64 वैकेंसीज आई हैं। तो दोस्तों करीब ये डेढ़ सौ के आसपास या उससे ऊपर थोड़ी सी वैकेंसीज आई हैं, तो आपके लिए काफ़ी अच्छा अवसर है SarkariNaukri पाने का। Income Tax Department में जो आप क्वालिफिकेशन की बात हुई तो यहाँ पे बैचलर्स डिग्री की रिक्वायरमेंट है। टैक्स असिस्टेंट में जो है डिग्री, यहाँ पे बैचलर्स डिग्री मांगा गया है, लेकिन यहाँ पे बोला है कि आपको डेटा एंट्री आना चाहिए और आपकी जो स्पीड है वो काफ़ी बढ़िया होनी चाहिए। दोस्तों अगर, अगर आपके पास डेटा एंट्री का कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो आप एक काम कर सकते हैं कि अभी आप अप्लाई कर दिए फिलहाल, क्योंकि इसमें अप्लाई करने का दिन काफ़ी है, तब तक आप उसमें प्रैक्टिस करके अपनी स्पीड बढ़ा सकते हैं। तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मल्टीटास्किंग स्टाफ की। तो इसमें जो है मात्र दसवीं पास के लिए ये हमारी वैकेंसीज हैं। तो अगर हम लोग एज लिमिट की बात करें तो income tax department, income tax inspector में जो है यहाँ पे इंस्पेक्टर के लिए अठारह से तीस साल इसकी उम्र है, असिस्टेंट के लिए अठारह से सत्ताईस साल है और मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए पच्चीस साल इसकी उम्र है। ये जो एज कैलकुलेशन किया जाएगा ये हमारा किया जाएगा एक अगस्त दो हज़ार इक्कीस के हिसाब से इसको डेट कैलकुलेट किया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे अगर आप सैलरी की बात करें तो यहाँ पे जो इंस्पेक्टर है, इंस्पेक्टर की सैलरी देखिए आप कितनी कितनी अच्छी अच्छी है। यहाँ पे चौवालीस हज़ार नौ सौ चालू होगी और करीब एक हज़ार एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक इसकी पे स्केल पूरी पेमेंट बनती है। टैक्स असिस्टेंट की देखिए तो यहाँ पे जो पे लेवल फोर है पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेके इक्यासी हज़ार एक सौ तक इसकी सैलरी है। मल्टीटास्किंग स्टाफ की देखिए तो यहाँ पे अट्ठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ तक इसकी सैलरी जाती है। जब से सेवेंथ पे कमीशन लगा है तब से सैलरी जो है गवर्नमेंट जॉब की काफ़ी लुक्रेटिव हो गई है। तो ये आपके लिए काफ़ी बढ़िया मौका है अगर आप Sports Quota से आते हैं तो। Sports Quota में क्या क्या रिक्वायरमेंट है वो हम लोग आपको दिखाएंगे, नोटिफिकेशन में जा करके दिखाएंगे। वो किसी और वेबसाइट पे किसी भी कहीं पे आपको नहीं मिलता है, लेकिन वो जरूरी होता है। जब भी आप कोई फॉर्म भरे तो उसको पढ़ना बहुत जरूरी होता है। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसकी लास्ट डेट कब है? तो इसकी लास्ट डेट है फिलहाल तो अभी डेट इसमें काफ़ी दिन है, पच्चीस अगस्त इसका डेट है, लेकिन आपको तब तक वेट नहीं करना है, पहले जाकर के इसमें अप्लाई कर देना है। जहां तक रही बात फीस की, तो फीस के बारे में कुछ भी मेंशन नहीं किया गया, वेबसाइट पे नहीं किया गया, एप्लीकेशन में नहीं किया गया, कुछ भी नहीं किया गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये एप्लीकेशन बिल्कुल फ्री है, तो आप आराम से जाकर के जल्दी से अप्लाई कर दीजिए, पैसा भी नहीं लग रहा है इसमें तो। और मोड ऑफ एप्लीकेशन इसमें ऑनलाइन है, ऑनलाइन वेबसाइट आप यहाँ पे income tax Mumbai dot net in है या फिर income tax Mumbai dot G O V dot in है, तो इसमें जाकर के अप्लाई करना है। और अच्छी बात इसमें, इसमें जो है कोई भी आपको एग्जाम नहीं हो रहा है, तो मतलब आपको बस एक पूरा फॉर्म भर देना है, आपका जो, जो भी सर्टिफिकेट मांग रहा है वो सर्टिफिकेट जमा करना है। अगर आप शॉर्ट लिस्ट कर लिए गए तो डायरेक्टली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, आपको मिल गई नौकरी। इतना आसान तो कोई एग्जाम होता ही नहीं है। आप Sports Quota का भरपूर फायदा उठाइए, ऐसा मौका नहीं मिलने वाला है। तो चलिए देखते हैं हम लोग नोटिफिकेशन को थोड़ा देखते हैं। दोस्तों ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो Sports Quota, Sports Quota के तहत इशू किया गया। इसमें आप देखिए वैकेंसीज के बारे में हमने तो बात कर ली कि यहाँ पे जो आठ वैकेंसीज हैं हमारी इंस्पेक्टर के लिए है, टैक्स असिस्टेंट के लिए 83 है, मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए एटी फोर, सिक्सटी फोर है। तो यहाँ पे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसके जो देखना बहुत जरूरी होता है। यहाँ पे देखिए किस किस फील्ड में, मतलब किस किस स्पोर्ट्स में ये हमारी वैकेंसीज आई है। तो यहाँ पे देखिए एथलेटिक्स में है, स्विमिंग में है, ऐसे कई सारे जो हैं करीब 22 कैटेगरीज में वैकेंसीज हैं। लेकिन इसमें आपको इस बात का ध्यान देना है कि 17 से 22 तक, मतलब यहाँ पे जो है हमारा, अगर हम लोग बात करें 17 से 22, ये हम लोग देखें तो बॉडी बिल्डिंग से लेकर क्रिकेट तक, यहाँ पे सिर्फ मेल लोग ही अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल के लिए वैकेंसीज नहीं है। तो अगर आप फीमेल हैं तो आप इस कैटेगरीज में अप्लाई नहीं कर सकती हैं। और ऊपर की सारी कैटेगरीज में वन टू सिक्सटीन, जिसमें हम लोग देख सकते हैं स्विमिंग भी है, एथलेटिक्स है, बिलियर्ड, चेस, कैरम, बहुत सारे स्पोर्ट्स हैं, उसमें मेल फीमेल दोनों के लिए है। देखिए क्या क्या क्राइटेरिया है वो देखते हैं। अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन है और आपने अपने स्टेट को या फिर कंट्री को रिप्रेजेंट किया है नेशनल या फिर इंटरनेशनल लेवल पे, तब आप इसके लिए एलिजिबल हैं। दूसरा क्राइटेरिया है, अगर आपने अपने यूनिवर्सिटी को इंटर यूनिवर्सिटी टूर्नामेंट में, में रिप्रेजेंट किया है जो कंडक्ट किया जाता है इंटर यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स बोर्ड्स के द्वारा, फिर ये तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। या फिर अगर आपने अपने स्कूल स्पोर्ट्स स्कूल को स्टेट स्कूल टीम में रिप्रेजेंट किया है, नेशनल स्पोर्ट्स में रिप्रेजेंट किया है नेशनल लेवल पे, जो कि कंडक्ट किया जाता है all India school games federation के द्वारा, तब भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और अगर आपने कोई नेशनल अवार्ड जीता है फिजिकल एफिशिएंसी में, जो दिया जाता है national physical physical efficiency drive में, तो अब भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। तो ये चार क्राइटेरिया को फुलफिल अगर आप करते हैं तो ये आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो है, अगर आप ये देखिए कि आपको जो कुछ एनेक्सचर एक फॉर्म भरना है ये कि आपने किस लेवल पे रिप्रेजेंट किया है, नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे, इंटर यूनिवर्सिटी लेवल पे, या फिर आपके पास कोई फिजिकल एफिशिएंसी ड्राइव है। तो ये आपको अपने हिसाब से एनेक्सर देखना है और उसको कॉम्पिटेंट स्पोर्ट्स अथॉरिटी से साइन कराना है। तो बिना साइन कराए हुए तभी आपका ये जो वैकेंसीज है ये आपके लिए मान्य नहीं होगा।
अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे देखिए शॉर्टलिस्ट किया जाएगा आपको और उसको सीधे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। आप सब कुछ क्राइटेरिया आपको सब कुछ सही रहेगा, आपका डॉक्यूमेंट फर्जी नहीं है, बिल्कुल सही है, तो आपको ये जॉब मिल सकता है। लेकिन दोस्तों हाँ, अगर आप टैक्स असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको एक जो है वो जो बच्चा जैसा जैसा हमने देखा था कंप्यूटर स्किल टेस्ट, जिसमें कि आपको टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए, उसको क्वालिफाई करना है। तो दोस्तों ये थी कुछ कुछ इंपॉर्टेंट बात जो कि Sports Quota में हमारी इंपॉर्टेंट थी, जो वैकेंसीज आई है Income Tax Department में। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया तो एक बड़ा सा लाइक बनता है, साथ में आप इसको शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Employment के नए जानकारी के साथ। धन्यवाद।